dictation स्टार्ट होगा पाँच सेकंड बाद। स्टार्ट। विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ की वायु प्रदूषण को लेकर जारी की गई ताज़ा रिपोर्ट चिंता बढ़ाने वाली है। यह रिपोर्ट बताती है कि जीवन के लिए खतरा बने प्रदूषण की रोकथाम के प्रयासों में भारत कहीं पीछे है। एशियाई देशों में सबसे प्रदूषित शहरों में हम तीसरे नंबर पर हैं। पिछले दिनों ही प्रदूषण के संबंध में आई एक और रिपोर्ट में कहा गया था कि जहरीली हवा का यही हाल रहा तो भारतीयों की औसत उम्र छह साल कम होने का खतरा हो जाएगा। यह सच भी है कि दुनिया भर में युद्ध, आतंकवाद व गंभीर बीमारियों से मौत का जितना खतरा है, उससे कई गुना हवा में घुलते इस जहर का है। डब्ल्यू एच ओ ने जो रिपोर्ट जारी की है वह वायु प्रदूषण के संशोधित मानकों के आधार पर है। बड़ी चिंता इस बात की है कि कोरोना महामारी में भी पंद्रह फीसदी मरीजों की मौत की वजह पीएम दो पॉइंट फाइव को माना गया है। सीधे तौर पर कोरोना संक्रमितों के श्वसन तंत्र में आई समस्याओं की बड़ी वजह वायु प्रदूषण भी रहा है। यही वजह है कि कोरोना की दूसरी लहर शहरों के साथ-साथ शहर बनते जा रहे गांवों में ज़्यादा साबित हुई है। तीसरी लहर यदि आई तो बच्चों पर खतरा ज़्यादा होगा। यह आशंका लंबे समय से जताई जा रही है। यह प्रदूषण बच्चों की रोग प्रतिरोधक कम करने वाला बनकर सामने आया है। पहले ही हमारे यहाँ अधिकांश महानगर प्रदूषण के तय मानकों पर खरे नहीं उतर रहे थे। डब्ल्यू एच ओ ने प्रदूषण के पैमाने को लेकर जो नए मानक जारी किए हैं, उनके मुताबिक तो कई छोटे-बड़े शहर भी वायु प्रदूषण के तय मानक पर खरे उतर पाएंगे, इसमें संदेह है। वायु प्रदूषण का सीधा असर लोगों की सेहत पर पड़ता है। जाहिर है चिकित्सा सेवाओं पर भी इसका दबाव पड़ता है। ऐसे दौर में जब पहले ही दुनिया के तमाम देशों की अर्थव्यवस्था कोविड के कारण प्रभावित हुई है, सेहत के मोर्चे पर यह दबाव और भयावह हो सकता है। देखा जाए तो वायु प्रदूषण का खतरा दुनिया भर में इस कदर बढ़ गया है कि बचाव के खास इंतजाम किए बिना राहत की उम्मीद नहीं की जा सकती। वह भी ऐसे दौर में जब उद्योगों, वाहनों समेत तमाम दूसरे माध्यमों से हम सब वायु प्रदूषण बढ़ाने में ही लगे हुए हैं। ऐसे में सिर्फ एक ही तरीका है कि प्रदूषण की रोकथाम के प्रयास ईमानदारी से किए जाएं। तमाम वैश्विक मंचों पर तो प्रदूषण रोकथाम की चर्चा हो ही। सभी तरह का प्रदूषण कम करना सरकारों की प्राथमिकता में ही आना चाहिए। दिल्ली की रोहिणी अदालत में हुई गोलीबारी ने एक बार फिर सुरक्षा व्यवस्था की खामियों और अपराधियों के बढ़ते मनोबल को रेखांकित किया है। एक इनामी बदमाश को पेशी पर पुलिस रोहिणी अदालत लेकर गई थी। जैसे ही उसकी पेशी हुई, उसके विरोधी गुट के बदमाशों ने भरी अदालत में ही उसे गोली मार दी। हालांकि पुलिस तत्काल सक्रिय हुई और उसने दो हमलावरों को मार गिराया। दोनों गुटों के बीच पुरानी रंजिश बताई जा रही है। हालांकि दिल्ली की अदालतों में प्रवेश द्वारों पर जांच के लिए कंप्यूटरीकृत उपकरण लगाए गए हैं, पर हमलावर वकील की पोशाक पहनकर सुरक्षा व्यवस्था को चकमा देने में कामयाब हो गए थे।
यूं किसी अदालत में यह कोई पहली घटना नहीं है। रोहिणी अदालत में ही इससे पहले ऐसी घटनाएं हो चुकी हैं। बदमाशों ने अदालत में हमला करने की साजिश इसलिए रची होगी कि उन्हें वह जगह ज्यादा मुफीद लगी होगी। जिस बदमाश को वे मारने आए थे वह जेल में बंद था और अदालत में उसे पेशी पर लाया गया था। जेल में ऐसा करना उसके लिए संभव नहीं था। गनीमत है कि इस घटना में दूसरे लोग हताहत नहीं हुए, वरना जितनी गोलियां वहां बदमाशों ने चलाई उसमें सामान्य लोगों की जान को भी खतरा हो सकता था। दूसरे शहरों की अपेक्षा दिल्ली अधिक संवेदनशील शहर है, इसलिए यहां सुरक्षा व्यवस्था को अधिक पुख्ता रखने पर जोर दिया जाता है। दिल्ली पुलिस अनेक मौकों पर दावा करती रही है कि वह को अपराध मुक्त बनाएगी, मगर हकीकत यह है कि यहां और इससे सटे शहरों में बदमाशों के अनेक गिरोह सक्रिय हैं और वे कभी आपसी रंजिश में तो कभी पेशेवर रूप में हत्याओं को अंजाम देते रहते हैं। इनकी दबंगई का अंदाजा इससे लगाया जा सकता है कि इनमें पुलिस का खौफ नहीं दिखता। कुछ महीने पहले ही पुलिस की गाड़ी में ले जाए जा रहे एक बदमाश पर उसके प्रतिद्वंदी बदमाशों ने इसी तरह हमला किया था। हालांकि उसमें भी हमलावर बदमाश मारे गए थे, पर दिल्ली पुलिस को चुनौती देते बदमाशों को लेकर सवाल तो उठे ही थे। हालांकि ताजा घटना में अदालत लेकर गए पुलिस दस्ते को इस बात की आशंका जरूर रही होगी कि कोई अनहोनी हो सकती है, इसलिए वे हथियारबंद हो गए थे और हमलावरों को मार गिराने में सफल हुए थे।
इस मामले में यह दिल्ली पुलिस की बड़ी कामयाबी कही जा सकती है, मगर उसके सामने यह चुनौतियां तो हैं ही कि ऐसे बदमाशों में वह कैसे खौफ पैदा करे और अपराध पर अंकुश लगा सके। इस घटना पर दिल्ली पुलिस आयुक्त ने कहा है कि इसमें शामिल अपराधियों को किसी रूप में बख्शा नहीं जाएगा। पर देखना है कि दिल्ली में सक्रिय ऐसे अपराधियों पर नकेल कसने के लिए पुलिस क्या कदम उठाती है। इन अपराधियों के पनपने और इनका मनोबल बढ़ने की वजहें छिपी नहीं है। ये जमीनों पर कब्जा कराने, सुपारी लेकर हत्या करने जैसी घटनाओं को अंजाम देते रहते हैं। इन पर अंकुश न लगाए जा पाने का ही नतीजा है कि बलात्कार, छेड़खानी, रंगदारी करने वाले भी भय नहीं खाते। दिल्ली में ऐसी घटनाएं लगातार बढ़ती गई हैं। पुलिस की सफलता इस बात में मानी जाती है कि वह अपराधियों के मन में भय पैदा कर सके। अगर दिल्ली पुलिस इसमें नाकाम साबित हो रही है तो उसे अपराध रोकने संबंधी अपनी रणनीतियों पर नए सिरे से विचार करने की जरूरत है। समाप्त।